कि नमस्कार प्यारे विध्यारतियों दीजिसर क्लासिस के इस ओन्लाइन प्लेटपॉम में आपका फिर से अभिनंदन और स्वागत है हम पढ़ रहे हैं वड़ से संबंदित आपकी वोग टेस्स संबंदित आए चलते हैं हमारी क्लास के सब्सक्राइब पहले है वह आपके थर्ड ग्रेड में आया हुआ प्रेश्न है थर्ड ग्रेड में आया हुआ प्रेश्न है हमारा पहला 2023 में अभी हाली जो भरतू यह थर्ड ग्रेड की उसमें आपके 26 फरवरी आपके 2023 में हो प्रेश्न है चलिए देखते हैं निम्ली कितमे से भाशा की लगुत्तव विकाई में वैर बायन है से समाधिल एक क्विशन अब नेयस्स क्लास में आपके हल कर चुके हैं अगर यहां पर आपके भाषा की सार तक लिखी दिकाई आती तो वो शब्द होता लेकिन यहां पूछा गया है भाषा की लगुत्तम लगुत्तम यानि सबसे चोटी सबसे चोटी जैसे कि मैंने लिखा आ मैंने लिखा मां मैंने लिखा ना यानि यह भाषा की यानि भाषा को कुछ चिन्नों में लिपी वर्द कर दिया गया है वो चिन्न क्या है ये आ माना अब यानि इनके मैं कोई भी यह लगुत्तम यानि सबसे छोटी काई है मां अब इनको मिलाने पर के वर्ण कहनाते हैं आशा की सबसे का यानि अब मैं इनके कोई भी टुकड़े या खंड़न नहीं करना सकते अब मैं इनको किसी भी रूप में तोड़ नहीं सकती यानि यह शब्द क्या है आपके पास अमन है अब इस प्रकार तोड़ के बता दिया वह इससे ज्यादा मैं इसको तोड़ ही नहीं सकती किसी भी का इसकी में तो भाषा की सबसे लोग लगुत्ता मिकाई इनको चिन्दों के मांध्यम से तूचित किया गया है वह क्या होते हैं वह वर्ण होते हैं तहें बढ़ कहलाते हैं मूल वर्ड़ों की संख्या है राइस्तान को लिए स्वामिक सेप्टाइब 2011 की भरती में दिया गया प्रेश्ण है तो सैयुक्तों को छोड़ कर यहां पर आपके मूल वर्ड़ों की यानि 11 तो हमारे हो गए स्वर 11 तो क्या होगे स्वर 11 तो स्वर है कौन कौन ते हैं हैं आपके पास आ आ की की कू की के आ और कर लिया याद रखना यहां सैयुक्तों को छोड़ कर बात होगे एक इसी से संबंदी प्रेश्ण मैंने कल आपको समझाया था वह था आपके केंज्री निदेशाले के अनुसार आपके मूल वर्ड़ों की संख्या क्या है तो मूल स्वर्ड तो गया राते हैं और मूल वेंजन उन्होंने उच्छिप्त वेंजनों को भी उसमें दो जो उच्छिप्त वेंजन थे उसको उसमें शामिल कर लिया था यानि दो उच्छिप्त वेंजन थे धर और आपकर हां वो आपको संख्याले के अनुसार उन्होंने उसमें शामिल किया था पर यह क्या है संयुक्तों को छोड़ कर संयुक्तों चोड़ आपके यह हो गए आपके स्वर्द एक तो दो ती चारफ पांच छे सास आठ नोग अ 근데 आ यह था अब आती है हमारे वेंजनों की बात तो यहां हमारे जो इस पर्ष वेंजन होते हैं उनकी संख्या कित्नी मानी गई है संक्या 25 मानी गई है कितकी सपर्ष बेंजनित कौन कौन से होते हैं वह होते हैं आपके पास फिर आता है चुल चुल पूर्ट फूर्ट और फिर आता है था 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 और फिर आता है थाथ था था और न तरहेगा पा पा था वा था और मा आरिको हम स्जुख जोगें तो यह होता है आपके पास कि यह होता है आपके पास 25 जानी पांच-पांच की भागों में इनको बाटा गया है तो इनकी संक्या किसी 25 फिर आजाते हैं अंतरस्थावन और है उश्मस्थावन की दोनों की संक्या चार-चार बानी गई है यानि यह भी चार है और आपके यह और आपके वागों हो गए आपके 25 25 तो हो गए आपके यह और आठ हो गए यह तो इनको कुल टोटल देखे आप कितना होगा पांच और आठ तीन तेरा और एक कौदा की एक एक दो तीन चंवालिस तो यानि कुल आपके मूल संयुक्त वर्णों को छोड़ने के पस्चार आपके इस प्रकार च प्रकार चाहिए चनवाली तो हमारा उत्तर होगा चंवाली तो अगर आपके प्रेस्ट वर्णों को आजाते हैं प्रश्न है आपके सामने कटवार में 2011 में दिया गया प्रश्न है बहुत ही शामदार प्रश्न है जिसे स्वर के उच्छर में दो मात्राय लगती है उसे क्या करते हैं दो मात्रा वाले स्वरों को हम Quiros स्वर के नाम से जानते हैं तो मात्रा जिसमें लगती है एक तो होते हैं मूल स्वर जिनको हम हरस्थ स्वर के नाम से भी जानते हैं और एक नाम से और जानते हैं वो होते हैं एक मात्रिक स्वर जानि इनमें केवल एक मात्रा ही लगती है मूर्गस्वर और आपके अरास्वस्वर। फिर आते हैं हमार पास दूसरे जो होते आपके इनको हम धिर्गस्वर, गुरुस्वर एवं स्विमात्रिक स्विमात्रिक स्वर की नाम से भी जानते हैं। इसके पार साम से ढिनष सव्व और आपके तुंए मांत्रें अर्दीलोथ होते हैं आपके पार और यह क्यों ने को तू हैं आपके पास बूरो की जिन पर दो मात्रा हैं लगती हैं इस तरह आपके इस अंक्यां अगर बात कर रहे तो चार तो मूरर है और गूरो कितने हैं आपके ऐऊ तोमाता जिसे पर लगती फिशस में मत्रत और लगी इधर आपके इथ की और इक यह दो मत्र कि और एक की दो मत्र कि इस काराण इनको डो दो स्वर आ रारा है क्ति अब कि गयी फार और इस मात्रिक स्वर या आपके Свेमात यहां पर कन्फ्यूज करने के लिए शब्द दिया गया है यानि आपके वर्ण को ही द्वनी कहते हैं हमारे मुख से हमारे मुख से जो भी वर्ण निकल लहा है जिस भी मैंने किस्का में भाषा की सबसे लगुत्ता में का इसमी कह लाती है और उस ध्वनी को ही कि हम वायन के नाम से और जुनी के नाम से तुचित करते हैं या फिर जानते हैं आजाते हैं नेस प्रश्चा पर कि वे डेवनागडी लीपी में स्वरो की संख्या है देव नागडी लीपी में स्वरोगी संख्या हमारी 11 में कहा है त्रिस्ते शेडी 2000 बर्ति में आया हुआ प्रश्न और 20 में आया हुआ प्रश्न देवनागरी लिपी में इसको तो कि इसको और आपके अनुसार है यह देवनागरी लिपी के अनुसार इसको बता गया है त्रिस्ते शेड़ी शिक्षक भरती 2014 में दिया प्रश्न है प्रश्न है इस पार्श वेंजनों को उस्चारण स्थान के आधार पर कि इतने भावों में बाटा गया है वह पांच भावों में बाटा गया है मैं पिछली क्लास में इसपेस्ट चर्चा कर चुकी हूं उस्चान इसको घुसके अपांच वहागों बिवाजित होते हैं हमारा जो मुखहें इसके पांच वहागों एसको में बातागा हुआ है जैसे कि प्वाड करते हैं हम् Beneaire फार जैसे कि मैंने एक मुख बनाया आपके ससास से यह हैं आपके होट आपके तो वह आपको बताया है और आपके गए आपके यह गई आपके मुख मुख के अंदर आपके यह लाइन गई के लाइन जए के आपके गया लाइन और यह है आपका गला यह गला है के गले की सबसे ऊपर की छट मुख के ऊपर की छट क्या कहलाती है कि इसको एक नाम से और जानते हैं मुर्दा और यह जो है कि यह आपके पास तालूब यह आपके गंत दात और यह आपके पास पोश्ट क्या है पोश्ट अब गले से किसका यह क्या है कंठ यह क्या है कंठ अब देखिए कंठ मुर्धा तालू दंत यानि यह किस हो गए आपके पास पास भाग हो गए उस चालड इस्थान यानि इनका उस चालड इस्थान में यह पांचो भाग अपनी एहम भूमी का निवाते हैं यानि कंठ से गले से किन दोनी को उस्चारण होगा मुर्धा यानि मुख के सबसे ऊपर की चछत कौन सी यह वाली है के यह क्या है तालू जैसे हमारी मुख कंठ देल आपस इसुड़ेस दातों के पार आसपाश यह वहोट और आपके लिक्तिंगे इन से जिनवर्णों का उस चालड होगा यानि यह कितने हो गए पांच हो गए एक दो ती चार और पांच वाग होगे इन में इनकी एहम भूमिता होती है कौन कौन से है दिवारा देखते हैं कंठे हैं नमबर दूसरा है तालब है है नमबर तीसरा मुर्धा है नमबर चौता वाई जन्त है और नमबर पांच क्या है पोष्ट आएगा एक दो की चार और पांच यानि इन पांचों भावों की तक्रियता अच्चदिक होती है किस क्रम इस तालव वेंजन नहीं है तालव वेंजन यह नहीं है तो नहीं है यह क्या है यह अन्तस्तावर्ण है leveraging करदेगा यह तो है जो तो तालब वह है घा नहीं है घा देखिए कौन-कौन से होते पर देख लेते हैं हम देखिए कंठ कंठ में आपके आपके और और क्या आएगा आपके जी और आपके और यह क्या है कंठ यानि गले से उच्चारित होने वाले बर्ण है फिर कंठ तालब वे विंजन नहीं है अब तालू से कौन-कौन से आएगे तालू से आएगे आपके तालब वे से उचारित होईगे च, ठ, च, ठ, और क्या होंगे? ए, ए, य, और आपका किरशिप क्या आपके किस उचारित होंगे? यह हमारे तालू से उचारित होंगे फिर आजाते हैं हम नेफ्ट प्रेश्न पर आपके मुर्धा से कौर से उचारित होंगे? मुर्धा से उचारित होंगे आपके पास मुर्धन्य मुर्धन्य, मुर्धन्य से उचारित होंगे? आपके त, ठ, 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 और आपके ठ, और कोनों आपके ज, ठ, और ठ, और श, त, र, श, यह आपके सब किस से उचारित होंगे? पुर्धन्ने से उच्चारित होते हैं, फिर आते हैं हम तालव्य पे, सौरी तालव्य नहीं, दंत पे, दंत पे, तो दंत से आपके ता, था, दा, धा, और क्या, ल, त, ल, और त, देखे, एक शा, एक शा तो गया आपका यहां, तालव्य में, एक शा गया आपका, मुर्धन्ने में, और एक शा आपका कहां आगया, यहां, और उनका, उतर कहां गया, हाँ, उपर चला गया, ठीके, कंठे में, अब क्या आएगा, आपके, उष्ठे, उष्ठे आएगा, उष्ठे में क्या आएगा, पा, पा, बा, भा, मा, और यहां पर आपके क्या आएगा काखा इधर आगया तो ए और आए आपके तालव्य में आएगा इसमें नहीं आएगा तो आपके यह क्या है किस क्रम में तालव्य में नहीं है तो था में नहीं है खा क्या है खा कंठे है खा कंठे वर्ण है यह तालव्य में नहीं है तालव्य में क्या है चाहे जाहे या है आप देखिंगे चाहे जाहे और या आ रहा है तो घहा नहीं है, घहा किसका है, आपका कंटे बढ़न है, आजाते हैं, हम Porras पर चलते हैं चार झालन के चारण इस ठान है, चार झालन के जालन ये क्या है? ये तालवे हैं. दंत में क्या आएगा? दंत में ता, खा, दा, ख, और दा. इजा और ये अपका खा. क्या आपके किसमें आएगा? दंत में तो हमसे क्या पूछा गया है? हमसे जा पूछा गया है और हमसे खा पूछा गया है. ये किसमें आ रहे है हमारे तालवे म और दंत में आ रहे हैं आ जाते हैं नेट प्रेस्ट पर हिंदी बढ़ माला में मूल स्वरों की संख्या कितने हैं हिंदी बढ़ माला में मूल स्वर मूल स्वर पूचे गए हैं तो हिंदी बढ़ माला में मूल स्वर हमारे साथ होते हैं कितने होते हैं साथ होते हैं कैसे होते ह तो एक होता है हमारा लगूसवर और एक होता है हमारा गुरूसवर तो इन लगूसवर के संक्या कितने होती है। और यह चार होते हैं और गुरुस्वर हमारे तीन होते हैं और ठीक है इस प्रकार यानि एक दो तीन चार पांच छे साथ यानि एक तीन तो इधर होते हैं और आपके इनकी संख्या गुरुस्वर की संख्या के बात की साइब गुरुस्वर की संख्या किते हैं तो दो तो हिंदी वर्ण माना है गूल्ड स्वार कितने माने गई हैं कितने माने गई है जये तो था है लगूश्वर की संख्या कि बात की तो यह कित्ते होते हैं यह हमारे पाख तीन होते हैं I I am I a A I & I इसको हम एक मात्रिक स्वर्वी कहते हैं ऑगर टे Consult को हम एक नाम से और जानते है हरास्व स्वर और स्फट्टे को हम बीर्डसवर से जानते हैं पाम्स्टिस्वर उ agree謾 पाउल झाते हैं जहां दो मात्राइं आती है यानी Also fuar साथ हैं कितने हैं तार आगे आजाते हैं नेक्स प्रेंट परिक्षा 2011 और थर्डगेश आया हुआ प्रेश्ण 12 में यानि इसी प्रेश्ण को रिपीट दो बार किया गया है चलिए देखते हैं किसी क्रम में विब्रत स्वर्थ पहले तो हम विब्रत का शाब्दिक अर्थ दे भई मुखो जिन स्वरों का उच्चारण करने में हमारा मुख बहुत अधिक खुल जाता है विब्रत स्वर कहलाते हैं द्वारा सुनिए पह स्वर्थ जिनका उच्चारण करने पर हमारा मुख बहुत अधिक खुल जाता है उन्हें विब्रत स्वर कहते हैं वो कौन सा है आ पूरा की पूरा खुल गया तो वो क्या होते हैं हमारे विब्रस्वर कहलाते हैं चलिए देखते हैं नेट कोश्चन पर आपका पटवार भरती में आया हुआ प्रश्चन 2011 में प्रश्चन है आपके सामने संसंत्रियों में संपंट के आधार पर हिंदी वरंड माला में बेंजनों के दोंव्र किए गये हैं उनके आधार पर उसको दो भागों बाटा गया है एक होते हैं सगोष्वन एक होते हैं आपके अगोष्वन स्वर्तंत्रियों में जब इनका उच्चारण कर रहे हैं तो हमारे जो फेपड़ों से वह आयूंधार निकल लई है सब्सक्राइब समस्टियों से उन्में हलका सा कंपन करें जिंजनाहाओ हमें इसप्ष्ट होती है उन्हें आपके क्या बोलते हैं गोश्वन और सगोष्वन के नाम से जानते हैं तो हमारा उत्तर अगतर नम्र हमारा क्या है अगोश्वन और आपके अगोश्वन अब यह कौन-कौन से होते हैं यह देखें यह वर्ग का थीसरा चौन से और पांचवा और क्या आएगा और इसमें समझ से इसमें आपके वर्ग का पहला को सही वर्ग का पहला अगोष्भाण आगे आजाते हैं नेक्ट्ट्रेश्ण पर कि क्रमांक में मूल्सवर है वह मूल्सवर अभी हमने देखा है आपके 3 चार होते हैं आ थी और तो मूल्सवर क्या है हमारे पाव यह बाकी क्या क्यार्मांक में मूलस्वर आपका है यह आपका सयुक्तुषवर है यह बहुत है और यह कर दो हमारा मूल ऑल आगे आजाते हैं किस्ति क्रमाग में धढ़ा के वेंजन की सटिक बात कही गई है उच्छिप्त मुर्धन्य वेंजन है इसके नीचे बिंदी आएगी और क्या है यह मुर्धन्य वर्ण भी होते हैं अभी हमने देखाता ना आपकी क्या आएगी टार्ठा ताठा और क्या आएगा दोनों री आएंगे और क्या आएगा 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 उच्छिप्त वर्ण करें दोनों मुर्धन्य वर्ण में यह क्या है मुर्धन्य वर्ण है उच्छिप्त वर्ण जब जुबा हमारी उच्छिप्त कि जिवन हमारे जटकें से बाहर फैकती इवन का उच्छिक से बाइन तो होते हैं संक्या में दो होते हैं तो भात्रहुत था जह य। उमने स्सें मोई सबसे कम खुलता है उन्हें सम्रत स्वर को जाते हैं जिनमें उनका उच्चारण करने में फुक सबसे कम खुलता है, सम्रसर और जहां सबसे अधिक कुलता है, सबसे अधिक कुलता है, उसे क्या कहते हैं, विब्रसर और जो सबसे कम, मुँख सबसे कम कुलता है, और यहां पर मूह सबस्यादी खुलता है हमारा उसनर क्या है संवरत स्वर होगा पट्वा भरती दोहजार जारा की भरती में ही दिया रहा प्रेस्ट है आगे आजाते हैं नेक्स प्रेस्ट बर सैयुक्त स्वर है सैयुक्त स्वर आपका ओ है यह आपके देखे मूल स्वर के अगर बात करें तो हमारे पास जो मूल स्वर हैं तो हमारे पास कि कि हैं साथ हैं इन साथों को भी दो भावों हमी बात किया गया था एक होते हैं आपके लगुस्वर और एक होते हैं आपके तीर् आ, की, तू, और फिर जिर्वसवर होते हैं आपके आ और यानि ये तो है हमारे पास का और ये हैं हमारे पास अब यहां संयुक्त स्वाथ हो रही है तो आ और मिलकर, दोनों मिलकर को बना रहे हैं हमारे पास को बना रहे हैं कौन-कौन एक तो हो गया आ इधर से तो हमने आ निकाला और इधर से क्या दिया हमने दोनों मिलकर का बना रहे हैं संयुक्त स्वर बना रहे हैं तब जाकि ये 11 होते हैं संयुक्त स्वर भी देख लेते हैं कौन-कौन से होते हैं वाई, इ और उ मिलकर आए बनते हैं और ए मिलकर आए बनते हैं और आ और आए बनते हैं और आ पर ओ मिलकर आउमाद तो यह कौनते स्वर हैं यह संयुक्त स्वर कहते हैं ठीक है अब साथ तो यह हो गए चार यह हो गए साथ चार किस्टे हो गए आपके पास जारा यह किस्टे हो गए साथ और चार, चार जो गये साथ और चार कित्ते हो गये आपके पास जारा स्वर भू完 तो तो हमारे पाँ लाहसवर है तो हमारे पाँ जिरो स्वर है और बाकी आपके दीर्फ़र तीन है उधर अमने संयुक्त स्वर ले लिए कौन थे आई और एई और आई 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 आउर ओ और आउर आउर आपके यहां पर दो मात्र आएंगी है तो यहां संयुक्तिस्वर क्या है आपका यह किसे बना है इंदों आगे चलते हैं और लिए जानदार प्रशन इनमें इसे कौन क्ता कथन सही नहीं नहीं वाले प्रशणों बच्चा हमेशा गलती आता हुआ भी वह क्या करता है जल्दवाजी एक तो हमारे एक जाएर दवाव होता है कर सकता है जिसको बहुत भली बाती से प्रश्णों के उत्तर आते हैं और अगर बहे बच्चा भी नहीं कर पा रहा है तो उसकी गलती क्या है वो गलत सही को भी गलत कप करता है वो जल्दवाजी में दवाब के कारण मैंटली दिमाग टेंशन में होता है उस कारण भी आपके जल्दवाजी को गलत के की वहाइं गालते हैं पर ऺणी को कि को ऑलख सकता है मैं कृहले कृश्चे पढ़ी हृत यता कैंगा लिए आप पहन दे नहीं को सकते तो निद्वाज में द्वे सकते है किले सब्सक्राओं इनको क्या पिए हाइलाइथ का छृत झाली करेया हाई ग होगा प्रसही प्रस जवाब आपको जल्दी मिले तो बच्चा बार वर प्रश्ण को पढ़ते समय उदस जाता हो वहीं आपके नमपर सही प्रश्ण उत्तर आपके वहीं पर आपकी गल्ती होती है चलिए देखते हैं इन में से कौन सा कथन सही नहीं है आ कंठे दोनी इब्रक कर सही नहीं है यह कथन चार बीटार में हमारा उत्तर क्या होने असनलंबर 40 दनी है और देखते आब च्छा गोनी किसके आती है वहाई च्छाद होनी हमारे संयूक्त वर्णों के अंतरगत संयूक्त वर्ण। यह हमारे का और क्योंता मेर, और स्याता मेर संयूक्त वर्ण। बलाती है, तो ये क्या हूँ आपका difah sayur बढ़ोत नमबर 3 हहाँ सही होगा त्यश्यारी शुक्षबढती, ही हजार बारा में दि प्रतिते हो सकते ह regulating आपको लगतार आप इंका अभ्यात करो हुए तो वो आपके अभ्यास द्वारा ही गम हो फाती है किस के योग से बना है देते हैं इन मैं से किस विकल्प में सभी वनिया दंत हैं, पफ स्वाहिल दंत द鬼यों की बात हो रही है, तो हमने जोन भी बात जीए दंत में आपके ता खा जा ठा और या और शा ये तो ये क्या है आपकी दंत धनिया होती है यहां हमारा क्या सही है आपके शार सही है जोभी साम yr Sort Me कि गौर्टे चीजों को देखना बहुत आप देखेंगे तो यहां दोनों शब्द है undocumented our इस नहीं आएगा चो कि समय जाता है उपके चैने नहीं आएगा चाए मुझा यह कर आए गो यह दौनों यह प्तालम से जय गा एक kissing से जाएगा में गिणा से आएगा आधेन से जोजे Pacific आनलु क करने में मुड़ा से देखो बैसलों तो यह मुर्दा है यह कंभंद में तीनों में दंथ में तीनों 11 टेंट हैं तो देदिया है वारी का निया दौत को परती तंस्कृत में 2019 में दिया गया प्रश्न है इनमें हिंदी वर्ण माला में संबंदित कौन सा कसन गलत है जानपूरबक देखे सबसे पहले मैंने क्या करा क्या गलत है यह बार बार के दियों शुद्ध अशुद्ध गलत उसहिं है असंगत है इस तरह के जो वर्ड होते है प्रश्न को भी गलत कर देखे सबसे पहले हाइलाइट कीजिए हाइलाइट करने से चीजे सही होईगी आपको एक बार में ही आपका उस्तर मिल जाएगा समय करा नहीं होगा आगे चलते हैं देखते हैं का वर्ड हा तता आ आ आ कंठे बढ़ माने जाते हैं बिल्कुल सही ब हाथ है बैंने आपको बताती हैं का वर्ड हो यानि का। यह अ और कंठे बढ़ माने करें प्रशुष्वर्ण है पर यह चीज गलत है वह ज्यादा प्रश्मंद पढ़ने की आवश्यक्ता नहीं है आगोश्वर्ण होटे समस्तस्वर्ण जहोते हैं एक होटे हैं कि क्या होत होते हैं और एक क्या होते हैं अल्प इन दो शब्दों को याद रखो आपके कहीं भी उत्तर नहीं जादा समस्त्स्वर क्या होते हैं समस्त्स्वर ही अल्प प्राण होते हैं समस्त्स्वर अगोश्वर नहीं होते हमारा कसर उत्तर हमारे क्या मिलेगा उत्तर नमबर तो हमारा यहां पर सही है उत्तर सही क्या है हमारा दो तो समस्ट्वर क्या है हमारे पार मैं इसको यहां साटा देती हूं जो वो बच्चा आगर मान लो खशीद है अचानक भी आके क्लास में बैटा है उसने देगे मैडम ने तो उपर कभी सही ला रख कर नीजे कभी तो हमारा गलत क्य इत्तर हे हमारा है उत्तर हे हमारा हुशन कहा है कर और च होती है और जाते हैं यहां प्रेश्टूर्ट efficient लिइफैयां तीज लेवल 2000 में आया हुआ प्रेश्ण है ध्रक्रा का मुर्धन्य स्थान है पुर्धा या पुर्धन्य आगे आजाते हैं नेक्ट प्रेश्ण पर निम्न मेंसे अशुद्ध है थड़ गिरे संस्कित एजुगेशन 2003 अभी हाल ही एकजाम में आया हुआ प्रेश्ण है प्रतेश्ण बर्ध का पहला 35 अलप प्राण विंजन है विशम वर्ण होते हैं यानि आपके विशम बर्ध पहला 30 और 5 और आपके सभी सवर्ध क्या होते हैं अलप प्राण विंजन होते हैं क्या होते हैं कि अलप प्राण को सही है कलट नहीं वितिक वर्ध का पहला चौथा और ऊशम वर्ण महा प्राण होते हैं यहीं पहला चौथा नहीं यहां पर दूस्त आना क्यों आएगा है हमारा उत्तर में मिल गया है अलपरेन के इसाया महा प्राणुक्त वहाण। अब्यों कद्यूप्य episodes 5 दो करना सुतेन वर्न आ राहए कहला है जाए अक्षी रख्रण। अक्षियम्स में नहीं है अटियों सुल्ग करना अटी जचतर वाण। के पहला का वर्ग का पहला तूसरा वर्ण और क्या और आपके तीनों श्या क्या होते हमारे पास गोश्वर्ण होते है तो वर्ग का पहला तो है का अभी है पा और फा भी है वा क्या है वा यहां हमारे पास गोश्वर्ण का है गोश्वर्ण है वा गोश्वर्ण है ना कि संधी की दरष्टी से संगत विकल्प का संगत का प्रस्ट पूल स्वर पूल स्वर कौन-कौन से होते हैं सब थीर का स्वराइं कोई करते हैं जीर स्वराब की होते हैं की रहा है आपके थीर को स्वरा Efra कि दुबारा देखते हैं हम आई और यह स्वार्थ यह आपके अल्प प्राण बेंजन में आपके वर्ग का आपके काखा चछ पाफ यह आपके अल्प प्राण होगे और अगोशवन होगे आपके संसरा लावा अगोशवन या अल्प प्राण होते हैं अगोशवन होते हैं आपके काखा दौमारा समझे इसको वो तुम्हारा देख लेते हैं स्मूल स्वर आपके हैं सिर्ग स्वर आपके हैं और अगोष्ट वर्ण हैं आपके हमारा उत्तर आपका यहीं सहिए हां उत्तर हमारा यहीं सहिए पहले में तीसरा है खा में दूसरा है और गा में आपका चोथा है और अगोष्ट वर्ण आपके यहें विशम संख्या है विशम संख्या है आपके पहला और आपका दूसरा आपका अगोष्ट वर्ण होते हैं और आगे चलते हैं नेक्स प्रश्ट में जमत्तर हमारा यहां प तो यहां पर सही होगा आगया जाते हैं नेक्स प्रस्ट पर किख्षक बरती 2000 स्वादा में दिया गया प्रश्ने आ कि अच्छा विस्थान क्या है कंठे है आगया जाते हैं आपके पुरे वर्ण आपके किस नाइंगे कंठे दोनी में आएंगे स्ट्रैनो ग्राफ पर 2000 इसमें दिया गया प्रश्न है अगया से ने प्रश्न सूमेली तकीजिए तूमेली तकीजिए तरह इस तरह जाते दाता है तो वड़ाही दिमाग घूम जाता है किवा सा क्या हो चले ता क्या से पहले में तीसरे तो हमें यह मिलना है फिर दूसरे मेंए आपका पहला है तीसरे में आपको 4 अगर आपके पास लगाई आपका उimal तर में पहले को देखा को का किसका है संस्क्राइए है को अचान हो चैनी, हुआ जाना दोघ में नहीं होना है अगर आजाते हैं लग प्रकेवां रखना बहुति नहीं है किस वह स Suppose आख यानि कॉंठे में को अजी है कंत और खोष्ट से होटो से जाने इसमें दोनों भाग हमारे स्क्री और एक तो गला और हेको फूंसा और और की जो धुनिया आ है वह आपके गले तो यह आपका उत्तर क्या होगा श्पॉट होगा ऐगा आगे आजाते हैं किस क्रमांक में की स्वर का उत्चारण इस्थान है की आपके सालू से बोला जाता है डिया जाते हैं निमलिकित में से कंट तालव्य है यह आपके कंट या नहीं कंट और जहां तालू का भाग बोल ले में वह कंट तालव बता सैंट जिल से तो धवनी निकल ले उसमें आपके तालू भी वाग सक्रिय और कंट्पोश्ट में क्या होता है और आपके यह प्रश्ण हो गया तो हमारा उत्तर क्या होगा उत्तर नमबर एक यहां पर सही माना आगे आजाते हैं जो वर्णों से संबंदि जो श्रंक लाती वह अभी समाप्त हो चुकिए आशा है यह प्रश्णावली जो हम करा रहे हैं मोक्तेस से संबंदित आपको बहुत ही मजा आ रहा हो आनंद आ रहा हो इसे करने में आज के लिए इतना ही आज के लिए नेवाज कर दो कर दो